महिलाओं की सुरक्षा केंद्र सरकार के साथ साथ राज्य सरकार की भी जिम्मेदारी है। इसी कड़ी में यूपी सरकार ने सख्त कदम उठाते हुए अविलंब panic button लगाने की योजना बनाई है। रोडवेज और सिटी बसों में महिला यात्रियों की सुरक्षा के मद्देनजर शासन ने परिवहन निगम को अविलंब panic button लगाने का आदेश जारी किया है। प्रदेश भर में तीन महीने में पाँच हजार बसों में ये डिवाइस लगा दिया जाएगा। इसके अंतर्गत वाराणसी परिक्षेत्र की दो सौ चालीस बसों में ये इंस्टॉल होगा। रोडवेज और सिटी बसों में दुर्घटना और महिलाओं के साथ होने वाली छेड़खानी जैसी घटनाओं में तुरंत सहायता मिलने की राह प्रशस्त होगी। बस में बैठे यात्री को सीट के ऊपर लगा panic button दबाना होगा। बटन दबाते ही पुलिस कंट्रोल रूम और परिवहन निगम के इंस्पेक्टर के पास मैसेज पहुंच जाएगा। अगले कुछ ही मिनटों में बस तक पुलिस पहुंच जाएगी। शासन के निर्देश के अनुसार सिटी बसों में panic button नहीं लगा होगा तो परिवहन विभाग उनका फिटनेस सर्टिफिकेट जारी नहीं करेगा। ऐसे में रोडवेज प्रशासन की ओर से इसे लगाने की योजना युद्ध स्तर पर करनी होगी। प्रदेश भर में पहले चरण में पाँच हजार बसों में panic button और लोकल डिवाइस लगाने का निर्देश जारी कर दिया गया है। वाराणसी की अकेले बात की जाए तो सिर्फ वाराणसी में ही परिक्षेत्र में दो सौ दस बसों में पहले चरण यानी कि अक्टूबर तक इसे लगा दिया जाएगा। वहीं अगर बात करें गाजियाबाद क्षेत्र की तो गाजियाबाद क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय के तहत छह सौ चौहत्तर बसों का संचालन होता है। इसमें गाजियाबाद, हापुड़ और बुलंदशहर जिले के सात डिपो शामिल हैं। बसों में महिलाओं के साथ छेड़छाड़, अभद्रता, चालक और परिचालकों की मनमानी जैसे मामले आते रहते हैं। यात्रियों की शिकायत समय रहते पुलिस और अधिकारियों तक नहीं पहुंच पाती है। इसी को ध्यान में रखते हुए उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की पाँच साल से कम पुरानी दो सौ तिरासी बसों में panic button और व्हीकल ट्रैकिंग सिस्टम लगाए जाने की तैयारी है। Panic button को परिवहन निगम के कंट्रोल रूम और डायल एक सौ बारह से जोड़ा जाएगा। इससे महिलाओं के साथ पुरुष यात्रियों को भी आपातकाल की स्थिति में तत्काल मदद मिल सकेगी। सिर्फ बसों में ही नहीं बल्कि ये panic button दूसरे राज्यों में भी लगेगा, जैसे कि park, bus queue shelter, bus stand, सार्वजनिक स्थल, फैक्ट्रियों, मॉल्स, मार्केट और दुकानों में लगाने की भी योजना बनाई गई है। इस सिस्टम में लगने वाले दोनों बटन अलग अलग रंगों के होंगे। इसके तहत शहर में जगह जगह महिलाओं और बुजुर्गों और अन्य लोगों की सुरक्षा के साथ आग लगने जैसी आपात स्थिति से निपटने के लिए दो विशेष बटन वाले सिस्टम इंस्टॉल किए जाएंगे। इनमें से एक बटन को दबाते ही शहरवासियों को जहां पुलिस मौके पर पहुंचकर सुरक्षा प्रदान करेगी, वहीं दूसरे बटन को दबाते ही दमकल विभाग के कर्मचारी मौके पर पहुंच जाएंगे और आग पर काबू पा सकेंगे।